Pizza खाना हर किसी को बहुत पसंद होता है। आज मैं लेकर के आई हूँ पिज़्ज़ा की एकदम आसान, Tasty और हेल्दी रेसिपी। इसका जो बेस होगा हम वो आटे से बनाएँगे और ये डबल चीज़ पिज़्ज़ा होगा। आटे में ही हम इसे फिल करेंगे चीज़ को। बहुत ही Tasty बनने वाली है। आप इसे पैन में बनाएँ एकदम हेल्दी तरीके से। तो I hope कि आपको आज की ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी।
मैं हूं सुधा, स्वागत है आपका मेरे किचन में। अगर आज की रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन प्रेस करें और मेरे चैनल Sudha Kitchen Queen को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए चलते हैं मेरे साथ किचन में।
Tasty और healthy pizza बनाने के लिए हम यहाँ पे गेहूँ का आटा ले लेंगे। आटे में ना हमें Butter डालना है। यहाँ पे मैं एक कप से थोड़ा सा ज़्यादा आटा ली हूँ और इसमें हमें Butter डालना है, एकदम थोड़ा सा नमक डालना है। इसके बाद हम क्या करेंगे ना, Butter और नमक को आटे में अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो पूरे आटे में हम इसे अच्छी तरह से ये देखिए मिक्स कर लिए हैं। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके ना हम इसका एक डो रेडी करेंगे। इसका जो डो होगा उतना ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं होगा और उतना ज़्यादा नरम भी नहीं होगा। एकदम नॉर्मल सा आप इसका डो रेडी कर लें। अच्छी तरह से आटे को सान लें। अगर आपके पास बचा हुआ आटा भी है ना तो भी आप उसका इस्तेमाल यहाँ पे कर सकते हैं। बस इसमें थोड़ा हम आटा गूँथ लिए हैं, थोड़ा Butter और नमक के साथ, उससे और भी अच्छा फ्लेवर आ जाएगा आटे में भी। तो यहाँ पे आटे को अच्छे से गूँथ के रेडी कर लिए हैं। अब हम क्या करेंगे ना, यहाँ पे चीज़ ले लिए हैं, mozzarella cheese. बस यहाँ पे हमें लोई ले लेनी है। जैसे हम लोग रोटी वगैरह बनाते हैं तो रोटी के साइज़ से थोड़ी सी बड़ी लोई लेंगे। आपको जितना बड़ा पिज़्ज़ा बनाना है ना, आप उसके हिसाब से इसकी लोई लें। मैं इसे एकदम मीडियम साइज़ में छोटा-छोटा पिज़्ज़ा बनाने वाली हूँ, तो मैं यहाँ पे एक लोई ले लेती हूँ। अब हम क्या करेंगे ना, जैसे सत्तू वगैरह हम लोग कोई भी चीज़ को फिल करते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से हम इसके अंदर ना चीज़ इसके अंदर ऐसे भर देंगे। तो इसमें थोड़ा चीज़ डालें। आपको जितना ज़्यादा चीज़ डालना हो ना, ये आप अपने हिसाब से डालें, कम डालना हो तो कम डालें। तो यहाँ पे हम थोड़ा चीज़ भर देंगे इसके अंदर और अच्छी तरह से ना इसे फिल कर देंगे। ये देखिए, तो यहाँ पे चीज़ को भर के ऐसे अच्छे से इसमें आटा लगा देंगे। तो बिल्कुल इसी तरह से ना हमको जितना बनाना होगा हम उतना बना लेंगे। अब हम क्या करेंगे ना, इसे हमें बेल लेना है पूड़ी के जैसा। तो यहाँ पे इसकी जो थिकनेस होगी ना, जैसे हम लोग पराठा वगैरह बनाते हैं ना, बिल्कुल वैसी ही थिकनेस होगी। पराठा तो फिर भी थोड़ा सा मोटा होता है ना, उसे एकदम थोड़ा सा पतला ही मैं आपको दिखाती हूँ कि आप इसकी थिकनेस कितनी रखें। ये देखिए, तो बिल्कुल यही थिकनेस होनी चाहिए। इसके बाद हम क्या करेंगे ना, इसे तवे पे रख देंगे। यहाँ पे मैं एक पैन गरम कर ली हूँ और इसे हमें दोनों साइड से ना इक्वली पका लेना है। तो ये देखिए, बिल्कुल ऐसा ही दोनों साइड से पकना चाहिए। तो थोड़ा सा ऐसे स्पैचुला की हेल्प से ना हम इन्हें अच्छे से प्रेस करते हुए रोटी को दोनों तरफ से ना एक जैसी हम पका लिए हैं। ये देखिए, तो दोनों तरफ से रोटी जो हमारी सिक चुकी है, अब इन्हें रख देंगे।
साइड में। इसी तरह से हम यहाँ पे दो रोटियाँ बना के रेडी किए हैं। अब हमें क्या करना है ना, इन रोटियों को एक फोक की हेल्प से ना अच्छी तरह से ऐसे डैप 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 कर देना है पूरा अच्छे से इसमें। अब छेदा छेदा कर दें, ये देखिए। तो रोटी को दोनों तरफ़ से ही हमें अच्छे से इसमें फोक की हेल्प से इसमें डैप डैप कर देना है। इसके बाद हम क्या करेंगे ना, इसके ऊपर ये pizza sauce लगा देंगे। तो यहाँ पे हम pizza sauce लगा दे रहे हैं और अब हम इसमें लगा देंगे, यहाँ पे मैं ले ली हूँ पीली, लाल, हरी शिमला मिर्च। तो आपके पास जो भी शिमला मिर्च अवेलेबल हो, आप वो शिमला मिर्च का यहाँ पे इस्तेमाल करें। मेरे पास तीनों ही था, मैं यहाँ पे तीनों ही अच्छे से सजा दे रही हूँ। प्याज को भी मैं ऐसे ही बिल्कुल जैसे शिमला मिर्च और शिमला मिर्च वगैरह कट की हूँ, बिल्कुल प्याज को भी उसी तरह से मैं यहाँ पे कट करके रेडी की हूँ। यहाँ पे कुछ हरी मिर्चें रख देंगे, अगर आपको स्पाइसी पसंद हो तो आप इसमें थोड़ी सी हरी मिर्च भी ज़रूर रखें। इसके बाद आप इसके अंदर Chilli flakes, oregano, थोड़ा सा एकदम हमें नमक डाल देना है, चुटकी भर नमक। इसके बाद आपको जितना भी चीज़ डालना हो आप इसके अंदर mozzarella cheese डाल दें। चीज़ डालने के बाद से ये हमारा Pizza जो है रेडी है। अब हम एक पैन में थोड़ा सा Butter गरम करेंगे और इस Butter में हम इस तरह से Pizza को रख देंगे। गैस के फ्लेम को लो करके 10 मिनट तक आप Pizza को इसी तरह से पकने दें। 10 मिनट बाद आप देखेंगे कि Pizza जो है ना, ये बहुत ही अच्छी तरह से पक के बन के एकदम से रेडी हो चुका है। आप खुद ही देख पा रहे हैं। बस अब इसे हम करेंगे गर्मा गर्म सर्व। तो आपको मेरी ये आटा pizza की रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल Sudha Kitchen Queen को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks.